Dear student, we have to discuss education for sustainable development for young learners. हम लर्नर्स की बात कर रहे हैं और यंग लर्नर क्या है? हमारी आउटकम है। हम अपनी आउटकम को जो है इवेलुएट करना चाहते हैं। उसकी वजह ये है कि आउटकम को जब हम इवेलुएट करेंगे तो इस बात का हमें अंदाज़ा हो जाएगा कि हम अपने सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स जो है उसको हासिल करने में कितने कामयाब हुए हैं। अब अगला स्टेप क्या है कि यंग लर्नर्स को अलाउ करें to participate in decision making. देखें, जो हम सस्टेनेबल डेवलपमेंट सोसाइटी का कंसेप्ट लेके चल रहे हैं, उस सोसाइटी के जो मेंबर्स हमने तैयार करने शुरू किए हुए हैं, हमने स्टेज वन के अंदर यूँ समझने के पिछले दस, पंद्रह या बीस सालों के अंदर हमने ईसी से पढ़ाना शुरू किया, हमने सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स के को अलाइन करते हुए उनकी स्किल्स डेवलप की। अब जब वो यंग लर्नर्स आ गए हैं तो अब इन यंग लर्नर्स को अलाउ करना चाहिए to participate in the decision making on the design and content of the educational programs. अब जो गैप है वो गैप आपको ये लर्नर बताएगा। वो ये बता सकता है कि इस तमाम प्रोसेस में कौन सा डेफिशिएंट एरिया था। उसकी मैं आपको एक एग्जांपल देना चाहूँगा कि अगर एक बच्चा जो है, हमने दावा ये किया है कि इसके अंदर क्रिटिकल थिंकिंग जो है वो हमने डेवलप करनी है, हमने रोट लर्निंग को मिनिमाइज करने के बाद क्रिटिकल थिंकिंग को अपने कोर्स का हिस्सा बनाने के बाद हमने दस साल, बारह साल, पंद्रह साल का एक, एक ख़ास पीरियड हमने लगा लिया।
अब जहाँ कहीं उसकी क्रिटिकल थिंकिंग डेवलप नहीं हुई या वो डेफिशिएंट रह गया है, तो अब ये बच्चा हमें बता सकता है कि इस प्रोसेस में, इसके कंटेंट के डिज़ाइन में, इस एजुकेशनल प्रोग्राम में कहाँ पे प्रॉब्लम थी जिसकी वजह से वो ये वाला पोर्शन उसका वीक रहा है। अब हम ये चाहे लोकल लेवल पे या ग्लोबल लेवल पे, ये हमारा लोकल इशू भी है, ये हमारा ग्लोबल इशू भी है। और ये मैंने एक बात की है और बहुत सी बातें हैं, प्रॉब्लम सॉल्विंग टेक्निक्स है, वैल्यूज़ हैं, शेयर्ड वैल्यूज़ हैं, हमने बहुत सारी उसके ऊपर बातें जो है ना हमारे पास उनके पैरामीटर्स हैं। अब इनकी डेफिशिएंसी को पूरा करने के लिए हम क्या करेंगे, वो जो लर्नर है उसको डिसीजन मेकिंग में पार्टिसिपेट कराएंगे। अब जब वो पार्टिसिपेट करेगा, वो उसके डेफिशिएंट एरियाज को लोकल लेवल और इंटरनेशनल लेवल, ग्लोबल लेवल के अंदर जो है ना वो उसके इश्यूज को एड्रेस करेगा। तो नेक्स्ट जो रिफॉर्म्स होंगी, नेक्स्ट जो प्रोसेस के अंदर प्रॉब्लम है, हमारा जो फ्यूचर है और फ्यूचर के अंदर जो हम इंश्योर करना चाह रहे हैं लॉन्ग टर्म के अंदर कि इस कंटेंट को कैसे बेहतर बनाया जा सकता है, वो बेहतरी जो है वो इस लर्नर की वजह से आ सकेगी। और हमने जब इसको प्रमोट करना है और हमारा यूनाइटेड नेशन जो है उसका सस्टेनेबल डेवलपमेंट का जो प्रोग्राम है 2005 to 2014 was adopted by the UN General Assembly with the United Nations Educational, Scientific and Cultural Organization, UNESCO, designated as the lead agency for promotion throughout the decade. अब आप देखें कि यूनेस्को ने ये हमारा जो 10 साल का प्रोग्राम 2005 से 2014 बनता है, इस डिकेड को इवेलुएट करने के बाद, और इवेलुएट कहाँ पे हुआ, किस अंदाज में हुआ, यंग लर्नर्स के आउटपुट से इवेलुएट किया गया। उसके बाद फैसला क्या किया गया, फैसला ये किया गया कि डिसीजन मेकिंग के अंदर यंग लर्नर्स को साथ इन्वॉल्व किया जाए।
उसकी वजह क्या थी? उसकी वजह ये थी कि अब हम फ्यूचर के अंदर जब इसको हम प्रमोट करेंगे और इसको बेहतर करेंगे तो वो जो जो शख्स उस प्रोसेस से गुजर के आया है वो हमें उसके डेफिशिएंट एरियाज़ को आइडेंटिफाई करेगा, और उन डेफिशिएंट एरियाज़ को जब हम इम्प्रूव करेंगे तो वो जो एक आइडियल सिचुएशन लेके हम चल रहे हैं और एक आइडियल सस्टेनेबल सोसाइटी की तरफ हम जाना चाह रहे हैं, तो हम उसको अचीव करने में कामयाब हो जाएंगे।